हेलो गाईज स्वागत आप सबका सिम्रन का किचिन में आज मैं आपके लिए लाई हूँ साबुत दाने की खीर विरत के लिए विरत में काते हैं साबुत दाने की खीर वैसे भी खाते हैं जब मन करता है क्योंकि साबुत दाना हेल्थी होता है इसलिए विरत में एकसर लोग ख कसाब उताना लिया है और थोड़ा से ड्राइफूड लिया है सपेद मींगे लिया है पदाम काजू नार येल फोड़े से लिया है और आधी कटोरिया हमने नारेल कस के लिया है क्योंकि नारेल कसमा बहुत अच्छा लगता है खीर में फिर आपने दूद को उबालने के लिए क्योंकि हम पुबलावा दूद के इसमें एक किलो पुबलावा दूद है देशिया कि आमने बाले के लिए रख दिया है कि फाई 10 मिन्ट हो चुक है तो आप हमने कडाई रख़े कडाई में देशी घी डाला है हमने घी हमारा भिगल चुगा है तो हम इसे दो इलाजी सवय दिलाईची डाल देंगे तो हमारी अच्छी जब उन चुकी है तो हम इसमें जो साब उताना हमने पाइदसमें के लिए भी हो आता हम इसे भी डाल देंगे इसकंदर अच्छी तरह हम देशी कीमे से बोल लेंगे एक दो मिनिट हम इसे ही चलाएंगे एक दो मिनिट हो गए हमें भूंते बे तो हम ने जब जूर गरा है अब इसमें डाल देंगे आप भी दूर उबाल के ही डालेगा कच्छा दूर नहीं डालना है क्योंकि साबुत दाने से कच्छा दूर हमारा फट जाता है और आप भी फुल क्रीम वाला ही दूर लेना मैंने भी फुल क्रीम दूर लिया है आप मैं इसे 15-20 मिनिट ऐसे ही पकने दूंगे फिर मैं आपको मेवा डाल के दिखाऊँगी देखिए 15-20 मिनिट हो चुके हैं हमारी साबुत दाने की खेड गारी हो चुकी है देखिए अब मैं इसके अंदर चीनी डालूंगे एक कटोरी मैंने चीनी डाली है आप अपने तेस्ट के हसाब से ही डालना, जो मैंने नारियल लिया है, आदा कटोरी इसे भी डाल दूँगी, ये भी चीनी के साथ अराम से इसमें पकेगा, और थोड़ो से ड्राइफुट जो भी डाल दूँगी मैसे, आदे हमने बचा लिए गानिश के लिए, अब मैं इसे पास मिनाट साथ और ऐसे ही, गारी ओलने तक और पकाऊंगी, पिर मैं आपको स्षाण ह कर के दिखाऊँ, अब मैं आपको सर्फ कर के दिखाती हूँ, देखे, आपको मैं सर्फ कर के दिखाती हूँ, देखे हमारी खीर कितने गाड़ी हो गई है जब आपका मन करें हलका खा लगो तो आप ये खीर बना के खा सकते हैं इसमें मैं ड्राइप रूट डाल लई हूँ विरत में भी खाते हैं अब उम्मीद करती हूं मेरे आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी अगर आपको ये बेरी रेसिपी पसंद आई तो आप मुझे अबंट कर सकते हैं जो मुझे पता चले आपको मेरी रेसिपी कितनी अच्छी लगी और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल सब् हूं तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्यू धन्यवाद